सो गाइस, मैं जानता हूँ आप सभी लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हो। आप लोगों ने जस्ट क्लास 11 पे एंटर किया है एंड आप लोगों के सामने बहुत बड़ा चैलेंज है। आप बोल सकते हो एक टास्क है कि आप लोगों को Computer Science या फिर Hindi सब्जेक्ट में कुछ एक सब्जेक्ट को चूज़ करना है, राइट। मैं समझ सकता हूँ आप लोगों की प्रॉब्लम को, क्योंकि मैं भी इस फेज से होकर गुजर रहा हूँ एंड मैं अभी इंजीनियरिंग कर रहा हूँ, मैं थर्ड ईयर में हूँ एंड मैं जानता हूँ कि मैं इस चीज़ को बताने के लिए कैपेबल हूँ कि आप लोगों को Hindi या मैथ लेना चाहिए, राइट। क्योंकि मैंने ये सभी चीज़ें देखा है एंड मैं आपको एक बहुत अच्छा आइडिया दे सकता हूँ कि आपको क्या लेना चाहिए। इस वीडियो में अभी बहुत सारे क्लास 11 के स्टूडेंट्स, बहुत सारे उनके पेरेंट्स यहाँ पर इस वीडियो को देख रहे होंगे कि मुझे मेरे बच्चे को Computer Science लेना चाहिए या फिर Hindi लेना चाहिए, क्या सब्जेक्ट उसके फ्यूचर के लिए अच्छा होगा। अगर वो मैथ्स वाला है, अगर वो Hindi लेता है तो उसको क्या कुछ प्रॉब्लम होगी, अगर वो बायो वाला है, अगर वो Computer Science लेता है तो क्या उसको कुछ एडवांटेज मिलेगा, क्या उसको कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगी। तो ये सभी चीज़ के ऊपर मैं बात करूंगा एंड मैं जानता हूँ यार मैं आपको बहुत अच्छा यहाँ पर आपको आइडिया दे सकता हूँ, राइट। एंड इस वीडियो को ख़त्म करते हुए आप लोगों के पास एक, आपके माइंड में एक आइडिया रहेगा कि हाँ मुझे ये लेना चाहिए, मुझे ये नहीं लेना चाहिए, राइट। एंड मैं आपको बता दूँ ये फाइनल डिसीजन नहीं होगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग Computer Science के फील्ड में जो भी लोग हैं आप लोग के जान पहचान से उनसे बात करें, राइट। लिंक्डइन प्लेटफॉर्म का फ़ायदा उठाए, वहाँ से लोगों से कनेक्ट कर कर बात करके अपना फाइनल डिसीजन वहाँ पास से करें, राइट। पेरेंट्स से बात करें, ठीक है, क्योंकि एक सब्जेक्ट यार आप लोग को बहुत ज़्यादा तकलीफ में भी डाल सकता है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ सभी चीज़ के ऊपर बात करेंगे। मैंने यहाँ पर फ्यूचर स्कोप से लेकर बायो स्टूडेंट्स के लिए Hindi सब्जेक्ट गुड है या नहीं, सभी चीज़ यहाँ पर मैं कवर कर रहा हूँ। बहुत सारे डाउट केसेस लेकर चल रहा हूँ एंड सभी डाउट्स आपकी क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो हम लोग यहाँ पर बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, जल्दी से हम लोग अपने वीडियो पर चलते हैं, एक एक पॉइंट को समझते हैं कि आप लोगों के लिए क्या ज़्यादा अच्छा रहेगा सब्जेक्ट, राइट। तो let's jump into our video. Alright guys, तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। मैं आपको वीडियो के बीच में ये बताऊंगा कि मैंने क्या सब्जेक्ट लिया था अपने क्लास 11 पे, राइट। मैं अभी Computer Science से बीटेक कर रहा हूँ, थर्ड ईयर पे हूँ अपना, ठीक है। तब आपको वही पता चलेगा कि मैंने क्या सब्जेक्ट लिया था, इसलिए आपको बोला वीडियो का पूरा देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि Computer Science ईजी है या नहीं है, Hindi ईजी है या नहीं है, ठीक है। इसके ऊपर बात करते हैं, एक ओवरव्यू मिलेगा, उसके बाद आपके सभी डाउट को क्लियर करेंगे एंड वहां से आपके पूरे डाउट्स को कवर करते हुए हम लोग चलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यार Computer Science, मैं आपको बता दूं Computer Science बहुत ज़्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट है। आप अगर इसको अच्छे से कर लेते हो, राइट, थोड़ा टाइम तो देना पड़ेगा compare to Hindi, right. Hindi का क्या है, एक रात पहले पढ़ लिए, एक घंटा भी पढ़ लिया, आप नहीं भी पढ़ के जाओगे तो आपने जो भी क्लास में सुना है ना उसके हिसाब से भी आप लिख दोगे तो आप पास तो हो ही जाओगे। लेकिन Computer Science में आप ऐसे नहीं कर सकते, ठीक है। पहले आपको बता दे रहा हूँ, आप सोचोगे एक रात पढ़ के मैं जा के दे दूँ एग्जाम, पास तो हो जाओगे लेकिन अच्छे नंबर स्कोर नहीं कर पाओगे। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ जो Computer Science है वो ज़्यादा ईजी भी नहीं है, वो ज़्यादा हार्ड भी नहीं है। अगर लेकिन आप उसमें थोड़ा ध्यान दे देते हो, थोड़ा उसको आप पढ़ लेते हो अच्छे से, तो मैं आपको बता रहा हूँ आप Hindi से ज़्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट तो Computer Science ही है, राइट। आपको कुछ फिक्स, आपको बोल सकते हो कुछ फिक्स अमाउंट ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे, मतलब थ्योरी जो रहेगा, कुछ फिक्स क्वेश्चंस रहते हैं, कुछ फिक्स प्रोग्राम्स रहते हैं कि आप इसका प्रोग्राम लिखो, वो सब आपको पता चलेगा ही, मैं नहीं चाहूँगा आप कंफ्यूज हो जाओगे, राइट। तो यही मेरा था कि जो Computer Science है वो not easy not hard scoring subject लेकिन है ये, ठीक है। मीडियम रेंज पे रख सकते हो। केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथमेटिक्स जैसा हार्ड सब्जेक्ट नहीं है, वो इजी सब्जेक्ट है, ठीक है। ज़्यादा एकदम नहीं आपको एफर्ट देने की ज़रूरत है, ठीक है। तो यही हो गया। लेकिन थोड़ा मैथमेटिक्स आपको पता होना चाहिए, क्योंकि थोड़ा प्रोग्राम्स आप यहाँ पर लिखेंगे एंड बहुत सारी चीज़ें रहेगी, थोड़ी थोड़ा आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो टेक्निकल वर्ड्स में सब चीज़ लिखना होगा, ये सभी चीज़ें होती है। तो computer science अगेन मैं बोल रहा हूँ कि ज़्यादा ईजी, ये ज़्यादा हार्ड नहीं है, मीडियम लेवल है, स्कोरिंग सब्जेक्ट है, आप इसको कर सकते हो, ठीक है, हो गया। अब हम लोग बात करते हैं यार कि आपको computer science लेना चाहिए या आपको Hindi लेना चाहिए, इन दोनों में से कौन सा सब्जेक्ट को लेना चाहिए। तो यहाँ बताओ कुछ केसेस है। सबसे पहला केस आता है जेईई मेंस वाला केस। अगर आप जेईई मेंस की तैयारी कर रहे हो, अगर आप क्लास 11th पे अपना जेईई मेंस की तैयारी कोचिंग वोचिंग आप लोगों ने ले ली है, तो मैं आपको बोलूँगा यार computer science को मत लेना, साइड कर देना अगर आप जेईई मेंस पे आपका फोकस है, ठीक है। कुछ फर्क आपको नहीं पड़ेगा जेईई मेंस का, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, रीज़न आपको बता देता हूँ, क्योंकि computer science ऐसा सब्जेक्ट है आपको थोड़ा एफर्ट तो देना पड़ेगा, आपको थोड़ा एफर्ट देना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर आप Hindi ले लेते हो तो आप क्या कर सकते हो, अपने जो PCM है, फिजिक्स, मैथमेटिक्स और जो केमिस्ट्री है, उस सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस से पढ़ सकते हो और Hindi जैसे सब्जेक्ट को एक रात पहले कर कर उसको आप एग्जाम क्लियर कर सकते हो, तो आपको वहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होगी ज़्यादा, ठीक है। अपनी कोचिंग के लिए, पढ़ने के लिए आपको जेईई मेन्स की जो तैयारी करो उसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। अब बात रही यार सेकंड बात रही इंटरेस्ट। अगर आपका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है computer science के अंदर कि यार मुझे तो लेना है, मुझे जानना है कि क्या कैसे कंप्यूटर चलता है, कैसे प्रोग्राम्स होते हैं, तो मैं आपको बता दूं आप ले सकते हो यार। अगर आपका इंटरेस्ट है तो ज़रूर इंटरेस्ट के साथ जाओ, जरूर अपने इंटरेस्ट को फुलफिल करो, ठीक है। क्योंकि आप लोगों को सेटिस्फैक्शन नहीं होगी अगर आप नहीं लोगे तो, अगर आपका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो इंटरेस्ट है तो जरूर जाओ, आप आराम से स्कोर भी कर पाओगे। अगर आपका मन है तो आप जरूर कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो मेरा यही रहेगा यार सजेशन, अगर आप जेईई मेंस की कोचिंग कर रहे हो, आप सोच रहे हो कि मैं जेईई मेंस के साथ computer science भी ले लेता हूँ मेरा हो जाएगा, लेकिन नहीं यार मत करो वैसा, आप Hindi लेकर जाओ, आराम से उसकी कोचिंग करो, आपको फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। अब बात रही है जेईई मेंस के अंदर भी बहुत सारे अलग अलग कोचिंग्स मतलब टाइप्स के करते हैं लोग। लाइक एक हो गया स्कूल, नॉर्मल स्कूल चल रहा है, फिर शाम को कोचिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो उन लोगों को मैं बोलूँगा यार Hindi सब्जेक्ट ले लेना, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा आपका बहुत ज़्यादा हो जाएगा, लाइक केमिस्ट्री भी हो जाएगा, फिजिक्स भी हो जाएगा, मैथमेटिक्स भी हो जाएगा, computer science भी हो जाएगा, बस एक आपके पास इंग्लिश सब्जेक्ट रहेगा जो कि ईजी रहेगा। लेकिन Hindi ले लेते हो तो Hindi इंग्लिश को आप एक साथ आराम से ईजिली कर सकते हो, और जो अपना मेन फोकस है आप इन तीनों सब्जेक्ट पर कर सकते हो। तो अगर आप कोचिंग कर रहे हो जो भी स्कूल, तो आप ये कर सकते हो। अगर आप डमी स्कूल वाले हो तो फिर वहाँ पास तो आप मेरे ख्याल से वहाँ ऑप्शन नहीं रहता, मुझे भी इसका आइडिया नहीं है। डमी स्कूल है लाइक कोटा वगैरह में कर रहे हैं तो वहाँ पास तो फिक्स रहता है कि Hindi आपको करना है, ये करना है, ठीक है, तो उसका तो अलग ही हो गया। तो अगर आप स्कूल कर रहे हो, पूरा एट आवर स्कूल जा रहे हो, उसके बाद आप कोचिंग कर रहे हो शाम को पाँच बजे से लेकर आठ बजे तक, नौ बजे तक, तो मैं आपको बोलूँगा यार computer science मत लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं आपको अगेन बोल रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको मैं बता रहा हूँ, जो आप computer science सीखते हो क्लास 11th और 12th में, बहुत बेसिक लेवल का रहता है, ठीक है। आप उससे कुछ बहुत बड़ा गेम, बहुत सारे वेबसाइट ये सब नहीं बना पाओगे, ठीक है, बहुत बेसिक लेवल रहता है। लाइक आप इंग्लिश सीख रहे हो, राइट, इंग्लिश में स्टेटमेंट लिखना सीख रहे हो, पैराग्राफ लिखना सीख रहे हो, तो उसके पहले आपको क्या सीखना पड़ता है, ए बी सी डी सीखना पड़ता है, राइट, जो ग्रामर से सीखना पड़ता है। तो आप बोल सकते हो कि अभी आप ग्रामर टाइप की चीजें पढ़ोगे, सिंटेक्स पढ़ोगे चीजों की, ताकि क्या coding होता है, कैसे लिखते हैं coding, राइट, थ्योरी उसका, ये सब चीजें आप वहां पर पढ़ने वाले हो, तो आपको बहुत ज्यादा इशू नहीं होगा, कुछ इशू नहीं होगा मैं बोलूंगा, ठीक है। तो यही था मेरा सजेशन, ठीक है। अब मैं बात करूँ या बायो वालों के बारे में बात करने से पहले मैं थोड़ा अपने बारे में बताना चाहता हूँ कि मैंने क्या लिया था। मैं देखो यार क्लास इलेवन इलेवन में मैंने मैथ्स सब्जेक्ट लिया था। मैथ्स सब्जेक्ट के साथ मैंने सबसे पहले Computer Science लिया था, ठीक है, क्योंकि मेरा इंटरेस्ट था यार, उसमें मेरा इंटरेस्ट था। लेकिन यार मैंने Computer Science तो ले लिया, मुझे मेरे, मुझे पहले से फिक्स था कि मुझे जाकर बीटेक करना है विद Computer Science. मेरा जेईई मेंस का कोई प्लान नहीं था, ठीक है। मेरे मन में ये नहीं था कि मुझे आईआईटी क्रैक करना है, ऐसा कुछ भी नहीं था। मुझे ये था कि मुझे किसी भी कॉलेज से मुझे Computer Science बस मुझे करना है, ठीक है, क्योंकि मेरा Computer Science में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। तो यार देखो मैंने Computer Science सब्जेक्ट लिया था, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा बर्डन होने लगा था फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, तो मैंने चेंज कर कर उसको Hindi कर लिया था। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। मैं अगेन बोल रहा हूँ, मेरे को देखकर आप लोग ऐसा मत करना, अगर आप कर सकते हो तो जरूर लो यार, आराम से आप कर लोगे, ठीक है। मेरी क्लास की मैं बात करता हूँ कि जितने भी हम लोग मैथ्स वाले थे ना, सभी लोगों ने Hindi लेकर रखा था, और जितने भी बायो वाले थे उन लोगों ने सभी उन लोगों ने Computer Science लेकर रखा था। अब मुझे भी नहीं पता क्या इसका रीज़न था, लेकिन अपना रीज़न बता देते हैं। हम लोग जो मैथ्स वाले थे यार, मैथ थोड़ा सब्जेक्ट टफ था, ठीक है, 11th का मैथ थोड़ा टफ रहता है, उसके बाद फिजिक्स भी ज़्यादा था, केमिस्ट्री भी था, तो हम लोगों ने सोचा कि Hindi ले लेते हैं, तो ये तीनों सब्जेक्ट को हम लोग आराम से कर लेंगे, और साथ ही साथ Computer Science और Hindi, ए, सॉरी Hindi और इंग्लिश आराम से वो चलते रहेगा, ठीक है। तो ये मेरा रीज़न था। अब मैं बात करूं बायो वालों की, तो यार मुझे भी नहीं पता उन लोगों ने क्यों Computer Science लिया था, क्योंकि कुछ सेंस ही नहीं बनता है। अगर आप बायो फील्ड में हो, राइट, अगर आपका कुछ इंटरेस्ट नहीं है उसमें, आप सोच रहे हो बस कि यार फ्यूचर में काम आएगा, तो बिल्कुल मत लेना अगर बायो फील्ड वाले हो, ठीक है, क्योंकि कोई ये मतलब नहीं है यार। उन लोग जो मेरे क्लास में थे यार, उन लोग अभी कौन कौन से फील्ड में मैं आपको बता दूं, कोई मेडिकल में है, कोई जर्नलिज्म में है, कोई यहाँ पर मैनेजमेंट फील्ड में है, एंड उन लोग Computer Science लेके क्या करेंगे, कुछ फायदा उन लोगों का अभी हो नहीं रहा, कुछ तो यूज़ कर ही नहीं रहे, तो इसीलिए आपको कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अगर मैथ्स वाले हो, अगर आप Computer Science लेते हो तो कुछ फायदा आपको हो भी जाएगा, लेकिन आप बायो वाले और Computer Science का सोच रहे हो तो मत लो यार, कोई मतलब नहीं है। उससे अच्छा आप क्या करो, यहाँ पर देखो उसी का केस मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, ये वाला जो आएगा, ठीक है, should bio students take computer science, तो यहाँ पर सिंपल सा आंसर रहेगा मेरा नो, एक्सेप्शनल केस रहेगा इंटरेस्ट एंड नीट एग्जाम, ठीक है। देखो एक्सेप्शनल केस के अंदर क्या है, नीट एग्जाम अगर आप दे रहे हो, सॉरी नीट एग्जाम इसके अंदर नहीं आएगा, एक्सेप्शनल केस के अंदर इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। तो अगर आपका इंटरेस्ट है बहुत ज़्यादा, मुझे coding सीखना है, तो आप जा सकते हो यार, ठीक है, लेकिन मेरा वो भी सजेशन नहीं रहेगा, ठीक है। आपका सिंपल सा मेरा आंसर रहेगा नो। अगर आप बायो स्टूडेंट हो तो यार मत करो, आप आराम से अपने जो मेन सब्जेक्ट है PCB, bio, physics and chemistry, इनके ऊपर फोकस करो, नीट एग्जाम क्लियर करो, एम्स एग्जाम क्लियर करो, आपको अच्छे अच्छे कॉलेज मिलेंगे फ्यूचर में, आप आराम से मेडिकल फील्ड में जाओ, डॉक्टरेट करो, ठीक है, ये सब चीज़ें करो। आप Computer Science लेके कोई मतलब नहीं है। अब देखो यार, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बायो फील्ड से होने के बाद वो बीसीए वगैरह चीज़ें करते हैं। बीसीए क्या, bachelors of computer applications, right, वो भी एक Computer Science से रिलेटेड ही फील्ड है, लेकिन उसमें बायो वाले भी कर सकते हैं, ठीक है। तो वो अगर आप ले रहे हो तो आपको आप यहाँ पर ले सकते हो Computer Science, ठीक है, लेकिन उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा फायदा नहीं मिलेगा, ठीक है। अब ये सबका रीज़न मैं बताऊंगा भैया आप क्यों बोल रहे हो कि आप लोगों को फ्यूचर में फ़ायदा नहीं मिलेगा। मीन्स अगर हम लोग इलेवंथ ट्वेल्थ में सीखते हैं coding और हम लोग को कॉलेज में फ़ायदा नहीं होगा, ये आप क्यों बोल रहे हो, इसके ऊपर भी मैं बात करता हूँ, ठीक है। यार देखो, अगर आप यहाँ पर इलेवंथ ट्वेल्थ में ले भी लेते हो और वहाँ बहुत बेसिक सा चीज़ सीखते हो, ठीक है, एंड उसके बाद एक गैप आ जाता है कॉलेज ज्वाइन करने के बीच, तो उस समय यार coding ऐसी चीज़ है ना, आप जब तक उसको कंटिन्यू नहीं करोगे तो आप सब कुछ उसको भूल जाओगे, ठीक है। इसीलिए वहाँ पर आपका कोई मतलब नहीं होगा, जो गैप आएगा उसके अंदर आप जितना आप लोगों ने सीखा है वो सब भूल जाओगे। अगर आप यहाँ पर आप कंटिन्यू प्रैक्टिस नहीं करते हो तो वहाँ पर कोई मतलब नहीं रह जाता। एंड आप जब कॉलेज जाते हो तो फिर अगेन से आप स्टार्टिंग से पढ़ाई करते हो एंड वही हो जाता है मतलब, ठीक है। तो यही होता है। मैं देखो यार Computer Science मैंने लिया था, उसके बाद मैंने Hindi ले लिया। अब मैं Hindi से फिर मैं यहाँ पर आया अपने बैचलर्स में, मैंने जब Computer Science लिया तो यार मुझे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, क्योंकि जिन लोगों ने लिया था Computer Science यार उन लोग से ही मैं अच्छा कर रहा हूँ अभी भी, ठीक है। मेरी एक लिंक, मेरी लिंक्डइन अकाउंट है, आप मुझे जाकर देखना मेरी क्या अचीवमेंट है, क्योंकि आप बोलोगे भैया ने तो लिया नहीं, अभी क्या कर रहे हैं, हमको क्या पता अचीवमेंट इनकी क्या है। तो मेरे एक लिंक्डइन अकाउंट होता है जहाँ पर हम लोग अपने बारे में डालते हैं सब कुछ। अब वहाँ पर जाओ, मैंने क्या क्या किया है Computer Science से रिलेटेड, आप सब कुछ देख सकते हो। मैंने नेशनल लेवल हैकाथॉन जीता, मैंने बहुत सारी चीज़ें की, राइट, तो आप वो सब देख सकते हो। इवन मैं अभी यूट्यूब में पढ़ा भी रहा हूँ coding, सोचो आप कोई मतलब हुआ। मैं वहाँ पर Hindi लिया था आराम से, अब यहाँ पर मैंने अच्छे से जोर लगा के Computer Science लेके पढ़ा एंड यहाँ पर मैं आराम से पढ़ा भी रहा हूँ लोगों को, तो कोई मतलब नहीं हुआ ना मुझे वहाँ पर कोई मतलब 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 वहाँ मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई वहाँ Hindi लेने के बाद। तो मैं यही बोलना चाहता था आपको, ठीक है। तो ये ओवरऑल था। अब यहाँ पर देखो एक और क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आपको क्लियर होगा, हो अब बायो स्टूडेंट हो तो मत लेना यार, आराम से PCB के ऊपर फोकस करो, ठीक है। अब बात करूँ यहाँ फ्यूचर स्कोप के बारे में, तो Computer Science का फ्यूचर स्कोप बहुत ज़्यादा स्कोप है, ठीक है, Computer Science के अंदर, ठीक है। तो आप फ्यूचर स्कोप है, लेकिन आप ये नहीं कि आप इलेवंथ ट्वेल्थ में Computer Science कर लोगे तो आप, आप लोग के लिए सब कुछ क्लियर है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आप लोग को अपने जो बैचलर्स करोगे, आप जब कॉलेज करोगे वहां पर आपको जोर देना होगा Computer Science के अंदर, ठीक है। तो आप इलेवंथ ट्वेल्थ में अगर Computer Science नहीं भी लेते हो तो आप लोगों का कुछ भी दिक्कत नहीं होगा, आराम से बैचलर्स में आप जोर लगा कर Computer Science में पढ़ाई करोगे तो हो जाएगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं अगेन आपको बोल रहा हूँ यार, मेरा एग्जाम्पल ही आप ले लो, ठीक है। अब यहाँ पर देखो Hindi is good, any problem, क्या Hindi मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स स्टूडेंट और बायो स्टूडेंट्स के लिए सही है, क्या कोई दिक्कत तो नहीं है? Hindi तो नॉर्मल सब्जेक्ट, कुछ काम आने वाला नहीं है, लोग बोलते हैं, ठीक है। तो यार देखो हाँ अच्छा है ये, कोई आपको इशू नहीं आएगा, ठीक है, बल्कि आप लोगों के लिए स्कोरिंग सब्जेक्ट है, आप आराम से एक रात पहले, एक घंटा पहले पढ़ के चले जाओगे तो आप मस्त स्कोर कर पाओगे। मैं अपनी बात बताऊँ, इलेवंथ क्लास में मैं, मैंने जब Hindi लिया यार, मैं उसको एक दिन पढ़ता था, पूरा ध्यान से अच्छे से पढ़ता था, एक से दो दिन में पढ़ लेता था। चलो मैं एक दो, दो दिन पढ़ लेता था क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा स्कोर करना पड़ता था, एक दिन पढ़ता था एक रात पहले, तो मैं कितना स्कोर करता था, 40 में 39 आता था मेरा, 50 में मेरा 49 आता था, 48 आता था, एक बार मेरा तो 49 एंड हाफ भी आता, मतलब 50 से मतलब। तो ऐसे ऐसे मैंने स्कोर किए हैं, ठीक है।
तो मैं बहुत ज़्यादा अच्छे से स्कोर कर पाता था Hindi और मुझे बहुत अच्छा परसेंटेज ही मैंने गेन किया, राइट। तो इसीलिए Hindi आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। आप लोग स्कोर करना चाहते हो अच्छा, राइट, टॉप मारना चाहते हो तो आप Hindi जरूर लो यार, आप आराम से स्कोर कर पाओगे, आप लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सभी डाउट्स आपके क्लियर कर दिए। एंड यहाँ पर जेईई मेंस वाले हो, अगर आप नीट वाले हो तो आपको कोई ज़रूरत नहीं computer science लेने की, आराम से आप कोचिंग करो, आप आराम से PCB PCM के ऊपर फोकस करो और आराम से नंबर स्कोर करो। Hindi सब्जेक्ट ले लो, आप लोग को ईजी होगा इन सब्जेक्ट पर फोकस करने में, ठीक है। Computer science लोगे थोड़ा एफर्ट डालना पड़ेगा कंपेयर टू Hindi, तो आप लोगों को वहाँ पर थोड़ा सा आपको एफर्ट डालोगे, थोड़ा टाइम वेस्ट होगा एंड आप लोगों का इसमें थोड़ा इफेक्ट पड़ सकता है, ठीक है। तो ये देख सकते हो, अगर आप कैपेबल हो, मैं अगेन बोल रहा हूँ कैपेबल आप लगते हैं मैं सब कुछ कर लूंगा तो आप ले सकते हो यार Computer Science भी, कोई प्रॉब्लम नहीं, बहुत बड़ा बात नहीं है, वो ईजी ही सब्जेक्ट है, ठीक है। लेकिन थोड़ा एफर्ट देना पड़ेगा कंपेयर टू Hindi। Hindi में ये है कि एक रात पहले पढ़ोगे तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपल सा यार देखो, मैथ्स प्लस Hindi वाले हो, मैथ्स प्लस Hindi वाले हैं, ये मेरे कॉम्बिनेशन है, क्या क्या हो सकता है। मैथ्स प्लस Hindi ले सकते हो, मैथ्स प्लस CS ले सकते हो, बायो प्लस Hindi ले सकते हो, बायो प्लस CS ले सकते हो। तो देखो मैं कहाँ पास मना करूंगा, बायो वाले हो तो बिल्कुल मत सोचो यार Computer Science का, ठीक है। अब भले आप आगे चलकर Computer Science फील्ड में जाओगे भी, लेकिन मत करो यार Computer Science, ठीक है। बीसीए भी कर लोगे तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आप वहाँ पास अच्छा एफर्ट डालोगे तो वहाँ भी आप अच्छे से सीख जाओगे। अगर आप मैथ्स प्लस CS, मैथ्स प्लस CS का हो सोच रहे हो तो आप कर सकते हो, ये आप कर सकते हो, ठीक है। अगर आप कोचिंग में ज़्यादा ध्यान देना चाहते हो, आपका मेन फोकस जेईई मेंस है, तो आप इसको मत लेना, ठीक है। यहाँ मैंने फिर से बोला जेईई मेंस वाले हो तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है CS लेने की। अगर आपका ये है कि मुझे जेईई मेंस अच्छे से करना है, मुझे Computer Science पे इतना वो नहीं है, तो आप जरूर से लो, Hindi ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। Hindi लेकर जेईई मेंस में फोकस कर लेना। एंड अगर आप CS भी ले रहे हो तो आपको ज़्यादा इशू नहीं आएगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर आप, आप सोच रहे हो कि मैं किसी भी कॉलेज में चले जाऊंगा, मेरा बस इंटरेस्ट है, तो वहाँ पर आप CS प्लस मैथमेटिक्स ले लो, आप लोगों को बहुत अच्छे से coding करोगे यहाँ पर, बहुत अच्छे से Computer Science सीखोगे स्कूल में, तो वहाँ पर फ़ायदा होगा, ठीक है। अगर आपका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है उसमें तब मैं बता रहा हूँ, ठीक है। नहीं तो सभी लोग पास होने के लिए ही पढ़ते हैं एट द एंड, ठीक है। तो ये था मेरा पूरा ओवरऑल वीडियो। तो मेरा वन वर्ड आंसर आप पूछोगे भैया मुझे Computer Science लेना चाहिए या नहीं, एक, अपने 11th क्लास में अगर मैं मैथ्स सब्जेक्ट लिया हूँ तो मैं आप मैथ्स नहीं पहले बायो का बताता हूँ, बायो सब्जेक्ट लिया हूँ तो मेरा सीधा वन वर्ड आंसर रहेगा नो। अगर आप बायो वाले हो तो मत लो यार, आप लोगों को प्रॉब्लम होगी, ठीक है, थोड़ा आप लोगों को दिक्कत होगा और आप लोगों को फ्यूचर में कोई फ़ायदा नहीं है उसका। इससे अच्छा आप नीट की कोचिंग करो, आप वहाँ पर बढ़िया से पीसी नीट की कोचिंग मतलब नीट की तैयारी करो, PCB सब्जेक्ट जो आप ले रहे हो उसके ऊपर फोकस करो, ठीक है। अगर आप मैथमेटिक्स स्टूडेंट हो और आप लोगों ने PCM लिया है एंड सोच रहे हो कि प्लस मैं Computer Science भी ले लूँ, तो आप लोगों के लिए मैं आपको बता सकता हूँ, अगर आपका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो उस केस में आप लोग ले लेना Computer Science को। अगर आप जेईई मेंस के ऊपर कर रहे हो, कोचिंग कर रहे हो, उसके ऊपर फोकस है आपका, तो उसके केस में आपको Computer Science लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। Hindi ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी फ्यूचर में। Hindi से Hindi कोई बुरा सब्जेक्ट नहीं है, आप लोगों को फायदे के लिए ही वहाँ पर वो सब्जेक्ट है। आप लोग आराम से स्कोर करके टॉप मार सकते हो, टॉप स्कोर कर सकते हो। अगर आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स में कम नंबर आता है तो Hindi से आप उसको कवर कर सकते हो, राइट। तो ये मेरा ओवरऑल स्कोर था।
मैं ओवरऑल स्कोर बोल रहा हूँ, ओवरऑल मेरा यहाँ पास मेरा आप लोगों के लिए सजेशन था कि आप क्या ले सकते हो। मैंने आपको वन वर्ड में भी बोल दिया, ठीक है। तो अगर आपको कुछ भी डाउट होता है इसके अलावा मैंने कुछ जो बताया आप लोगों को ले, आपको लगता है कि मैंने कुछ चीज़ छोड़ा, तो ज़रूर कमेंट करो, मैं आपको कमेंट में सभी चीज़ क्लियर कर दूंगा, ठीक है। होप मैंने सभी चीज़ कवर किया, मेरे तरफ से जितना हो सकता था मैंने आपको अच्छे से गाइडेंस दे दी, राइट। तो that's all about this video. अगर आपको और भी ऐसे वीडियो चाहिए क्लास 11 12th से रिलेटेड फ्यूचर में, एंड आपको इंजीनियरिंग का सोच रहे हो फ्यूचर में, तो मेरे चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कर लेना, आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प होगी फ्यूचर में, ठीक है। एंड यही था यार। एंड मैं आपको बता दूं, Vaibhav Talks से आप हमेशा जेन्युइन आंसर, यहाँ पर जेन्युइन आंसर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि मैं अपने जो मैंने फेस किया है उन सभी चीज़ों को लेकर मैं बनाता हूँ, ताकि लोगों को प्रॉब्लम ना हो जो मैंने फेस किया है, राइट। मैंने जो प्रॉब्लम फेस किया वो लोग फेस ना करें, इसलिए मैं ये सभी चीज़ को बनाता हूँ, ठीक है। तो that's all about this video. Thank you for watching the video. Have a nice day, bye bye.
The globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will.